हेलो दोस्तों, हमारे channel V S online tips में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप अपना voter ID card नया बनवाने के लिए दिए होंगे या दोस्तों अगर आपने जो है वोटर आईडी में कोई करेक्शन किया होगा या आपका वोटर आईडी पुराना है, आप उससे नया वोटर आईडी चेंज कराना चाहते हैं, तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपने मोबाइल से ही वोटर आईडी को कैसे डाउनलोड करेंगे। दोस्तों आपको बता दूं कि अभी वोटर आईडी का यहाँ पर डिज़ाइन है काफ़ी चेंज हो गया है, आपको नए लुक में वोटर आईडी यहाँ पर देखने को मिलती है। तो दोस्तों इस प्रकार से आपको वोटर आईडी डाउनलोड करना है तो आपको इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है। ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो प्राप्त करने के लिए जल्दी से आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नया voter ID card download करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल के प्ले स्टोर को ओपन कर लेंगे। सर्च बार पर आना है और यहाँ पर आपको वोटर हेल्पलाइन लिख के सर्च कर देंगे। इसके बाद वोटर हेल्पलाइन की ऑफिशियल ऐप्स है, इस प्रकार से आ जाएगी। इस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल करके ओपन कर लेना होगा। जैसे आप ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगी। दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर आपको लॉगिन करने के लिए कहा जाता है। यहाँ पर आपका आईडी पहले से बना हुआ है तो यहाँ पर मोबाइल नंबर, पासवर्ड और यहाँ पर ओटीपी के थ्रू यहाँ पर लॉगिन हो जाएंगे। अगर आपकी आईडी यहाँ पर पहले नहीं बना हुआ है तो यहाँ पर देखेंगे तो न्यू यूजर लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर हमें क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद इस प्रकार से देखेंगे तो हमें यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन इसे फिल करना होगा। सबसे पहले यहाँ पर मोबाइल नंबर मांगा जाता है तो यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर देंगे। नीचे सेंड ओटीपी पर आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो फर्स्ट नेम लिखा हुआ आ रहा है तो यहाँ पर आप अपना फर्स्ट नेम डाल देंगे। इसके बाद नीचे लास्ट नेम लिखा हुआ आ रहा है तो यहाँ पर आप अपना लास्ट नेम डाल देंगे। इसके बाद यहाँ से आपको अपना एक जो है पासवर्ड बनाना होगा। जो भी आप पासवर्ड रखना चाहते हैं यहाँ पर आप अपना पासवर्ड बना लेंगे। इसके बाद जो भी ओटीपी आया होगा उस ओटीपी को यहाँ पर एंटर करना है और यहाँ पर देख सकते हैं सबमिट लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब जैसे यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं आपके यहाँ पर आईडी सक्सेसफुल बन गई है। अब लॉगिन करने के लिए आपने जो मोबाइल नंबर दिया हुआ है उस मोबाइल नंबर को यहाँ पर एंटर कर देंगे। नीचे आपने जो पासवर्ड बनाई होगी उस पासवर्ड के यहाँ पर एंटर कर देंगे और सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पर ओटीपी आ जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ पर डाल देना है। इसके बाद नीचे लॉगिन नाउ लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक कर देंगे। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका प्रोफाइल है इस प्रकार से लॉगिन हो जाता है। तो अब यहाँ पर देखेंगे तो वोटर हेल्पलाइन में यहाँ पर जितने भी यहाँ पर सर्विसेज हैं आप सभी सर्विसेज का यहाँ पर बेनिफिट यानी लाभ उठा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं अगर आपने जो है voter ID card नहीं बनाया हुआ है तो यहाँ पर वोटर रजिस्ट्रेशन पर जाकर आप नया voter ID card रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं। इसके इसके साथ ही आप अपने voter ID card में यहाँ पर जो है करेक्शन भी कर सकते हैं। फोटो को इसके साथ ही फोटो, नाम, एड्रेस, मोबाइल नंबर, ये सारे डिटेल आप उसमें ऐड और एडिट कर पाएंगे। दोस्तों अगर आपने नया फॉर्म भरा हुआ है या आप अपने फॉर्म में करेक्शन किया हुआ है तो आपको एक रेफरेंस नंबर मिली होगी। उस रेफरेंस नंबर को यहाँ पर डाल के आप अपने फॉर्म का स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। वोटर आईडी डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर देखेंगे तो डाउनलोड ईपिक लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर हमें क्लिक करना होगा।
अब आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि अगर आपके पास voter ID card होगा तो उसमें एक इपिक नंबर रहता है, उसकी ज़रूरत पड़ेगी। या दोस्तों अगर आपका voter ID card अभी नहीं बना हुआ है तो आपने फॉर्म भरते समय जो आपको रेफरेंस नंबर मिला होगा उसके थ्रू भी आप अपने वोटर आईडी को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास पुराना voter ID card होगा तो आपको yes I have EPIC number पर क्लिक कर देंगे। अगर आपने नया वोटर आईडी बनवाने के लिए यहाँ पर रिक्वेस्ट किया हुआ है तो yes I have form reference number पर आप क्लिक कर सकते हैं। अब जैसे दोस्तों यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं इस प्रकार से एक नया पेज है यहाँ पर आ जाता है। अब यहाँ पर सबसे पहले अगर आपने जो है इपिक नंबर वाला ऑप्शन सेलेक्ट किया होगा तो यहाँ पर तो यहाँ पर आपको इपिक नंबर डालने के लिए कहा जाता है। तो दोस्तों आप अपने पुराने वोटर आईडी को आपको देखना होगा, उसमें इस प्रकार से इपिक नंबर देखने को मिल जाएगी, एक्स डी वी ऐसा कुछ लिखा हुआ आता है। अगर आपका वोटर आईडी काफ़ी पुराना होगा तो आपको एमपी से शुरू होते हुए कुछ यहाँ पर अंक दिख जाएगी, उसको यहाँ पर आपको पूरा फिल कर देना होगा। इसके साथ ही दोस्तों अगर आपने रेफरेंस नंबर का ऑप्शन चुना होगा तो यहाँ पर आपको अपना रेफरेंस नंबर है उसको यहाँ पर एंटर कर देना है। इसके बाद नीचे आएंगे तो सिलेक्ट स्टेट लिखा हुआ आ रहा है, तो यहाँ से आपको अपना स्टेट है उसे सिलेक्ट कर लेना होगा। स्टेट सेलेक्ट कर लेने के बाद नीचे देखेंगे तो फेस डिटेल्स लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आपका नाम और यहाँ पर पूरा डिटेल है यहाँ पर आ जाता है। अब यहाँ पर नीचे देखेंगे तो प्रोसीड का ऑप्शन है, यहाँ पर हमें क्लिक करना होगा। अब जैसे दोस्तों आप प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से जो ओटीपी डालने का ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो भी यहाँ पर मोबाइल नंबर लिखा हुआ आ रहा है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर एंटर कर देना है। अगर दोस्तों आपके voter ID card में मोबाइल नंबर ऐड नहीं है तो आप आसानी से घर बैठे ही आप अपना voter ID card में मोबाइल नंबर लिंक यानी ऐड करा सकते हैं। तो आपको कैसे कराना है इस बारे में हमने पूरा डिटेल वीडियो पहले ही बना दिया है। वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे देंगे, साथ ही आई बटन पर भी दे देंगे। उस वीडियो को देखकर सबसे पहले आप अपने वोटर आईडी में अपना मोबाइल नंबर ऐड करा लेंगे, उसके बाद यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखेंगे तो जो भी आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आया होगा उसको यहाँ पर एंटर कर देना है और नीचे देखेंगे तो वेरीफाई एंड डाउनलोड ईपिक लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक कर देंगे। अब जैसे दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करेंगे इस प्रकार से आपका जो वोटर आईडी है यहाँ पर डाउनलोड होकर ओपन हो जाता है। आप यहाँ पर देखेंगे आपके सामने इस प्रकार से नया वोटर आईडी यहाँ पर देख सकते हैं। इस प्रकार से आपका वोटर आईडी नए लुक में आ गया है। तो दोस्तों इस वोटर आईडी को आपको प्रिंट करा लेना होगा। सो दोस्तों इस प्रकार से आप देख सकते हैं आप बड़ी आसान तरीके से घर बैठे ही आप अपना voter ID card नए तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। I hope दोस्तों हमारे द्वारा दिया गया यह वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें।